ऐसे ही कुछ बातें ध्यान में आई तो मैंने कहा कि आपके साथ साझा करूँ। माइकल जैक्सन जो है उसके बारे में आज बहुत कम चर्चा होती है। आ, लेकिन माइकल जैक्सन जो है एक समय पूरी दुनिया में जो है काफ़ी मशहूर थे और उनको लेकर के उनके बातें उनका जो गाने हैं और उनका जो जो निजी जीवन है और आ, किस देश का टूर कर रहे हैं इन चीज़ों को लेकर काफ़ी जो है मतलब अजीबो-गरीब टाइप की जो है कहानियाँ चलती रहती थी और काफ़ी जिज्ञासा थी लोगों में उसको लेकर के। एक बार तो मुंबई में भी आए थे और मुंबई में आए थे तो ऐसा लगे कि पता नहीं मैंने कई राष्ट्राध्यक्षों को के के आगमन या उनके जाने को लेकर के इतना ज़्यादा बातचीत नहीं होती है, इतना मीडिया कवरेज नहीं होता है, जितना कि उस एक घटना का हुआ था। तो कहने का मतलब यह है कि आ, आ, मुंबई में आए थे और काफ़ी भीड़ भड़क्का हुआ और फिर जो है मामला जो है समझ में आया कि भाई ये तो आ, आ, माइकल जैक्सन बहुत बड़ी चीज़ हैं। माइकल जैक्सन को याद करने का मेरा विषय नहीं है, लेकिन माइकल जैक्सन जब उनके मशहूर कुछ गाने अभी हाल फ़िलहाल जो है जब मैं यूट्यूब स्क्रॉल कर रहा था तो कुछ गाने जो हैं पुराने वो जो है दिखने लगे। वो उनको मैंने सुना, काफ़ी अच्छे गाने थे। एक था, एक गाना है हील द वर्ल्ड, है ना, जिसमें जो विजुअल है और जो गाने हैं दोनों में ये दिखाने की कोशिश की गई है कि जो है दुनिया भर में जो है वो सेनाएँ बढ़ती जा रही हैं, टैंक और हथियार बढ़ते जा रहे हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। और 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 जो है बच्चों को जो है जगह चाहिए, प्लेग्राउंड चाहिए खेलने के लिए और लोगों को जो है आम जनजीवन के लिए जगह चाहिए और इसके लिए जो है उस पर ध्यान देना चाहिए, है ना। और ये हथियारों को और लड़ाई को और जो आपसी टकराव है इसके बारे में हमको ध्यान नहीं देना चाहिए। और काफ़ी मशहूर गाना हुआ था, है ना, हील द वर्ल्ड जो है काफ़ी अच्छा गाना है, मैं उसको सुनेंगे तो अच्छा लगेगा आपको। अगर आप उसके लिरिक्स को ना समझ पाएँ तब भी उसके म्यूज़िक जो है बहुत अच्छा है, साउंड ट्रैक काफ़ी अच्छा है उसका, उसको ज़रूर सुन सकते हैं आप। दूसरा है एक और अर्थ सॉन्ग एक है जो कि पर्यावरण के मुद्दे पर था कि मतलब कैसे जो है पेड़ काटे जा रहे हैं, कैसे जो है दुनिया में जो है हरियाली नष्ट की जा रही है शहरों को बनाने के लिए और इस तरह से, है ना। तो ये माइकल जैक्सन के उसी ज़माने में है। माइकल जैक्सन को तो मेरे ख्याल से आज की पीढ़ी के कई जो युवा बच्चे हैं किशोरावस्था के में जो हैं वो आ, शायद उनके बारे में उतना जानते भी नहीं होंगे, है ना। तो अर्थ सॉन्ग भी काफ़ी मशहूर हुआ था। फिर एक और गाना मशहूर हुआ था ब्लैक और वाइट, है ना, कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप आप ब्लैक और वाइट हैं कि आप ब्लैक हैं कि वाइट हैं, है ना। और उसमें तमाम दुनिया के लोगों का जो है उसमें दिखाया गया कि चाहे कोई चीनी हो, मंगोली हो, इराकी हो, ईरानी हो, है ना, दक्षिण एशिया का हो, भारतीय हो, आ, या कोई भी हो, गोरा हो, काला हो, यूरोपीय हो, है ना, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आप गो, गोरे हो कि काले हो, है ना। और दुनिया जो है वो एक बराबर है, सबका मानव अधिकार है, इस तरह का जो संदेश देने की कोशिश उसमें की गई थी। दो तीन गाने जो हैं काफ़ी मशहूर हुए थे और उसके बाद जो है <clears throat> अमेरिका, चूँकि उस समय मीडिया अमेरिका के ही पास था, है ना? बाकी जो जो मीडिया है वो काफ़ी कंट्रोल्ड था। भारत में दूरदर्शन बहुत समय तक चलता रहा, है ना? भारत में प्राइवेट टेलीविज़न चैनल उस समय तक, उस समय तक था नहीं। और आज अगर है तब भी उसकी पहुँच बाकी दुनिया तक है कि नहीं, वो देखने वाली बात है है ना? तो वो भी अपने आप में एक प्रश्न उठता है। तो ये अमेरिका जो है उस दौरान जो इस तरह के गाने हैं, इस तरह का जो एक मैसेजिंग हो रही थी कि टकराव की कोई ज़रूरत नहीं है, अब हम सब बैठ के बात करेंगे और हमको पर्यावरण बचाना है और हमको अपने बच्चों का भविष्य देखना है और हमको जो है अपने शहरी जनजीवन को देखना पड़ेगा, हमको अपना नौकरियों का और जो है शांति से हमको बैठना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी और जो है हम मानव जात के बारे में सोचें और कोई गोरा हो या काला हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है है ना? हम सब एक मानव जात हैं। इस तरह की बातें जो है वो सुनने में अच्छी लगती थी, तो वही बातें जो है वो पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में प्रचारित की जा रही थी। लेकिन लेकिन जो इसमें ट्विस्ट है कहानी में कहानी में ट्विस्ट यहाँ पर है कि अमेरिका का जो सत्ता प्रतिष्ठान है, अमेरिका का जो जो खुफिया एजेंसी है या अमेरिका का जो दुनिया भर में तख्ता पलट करने का जो एक चस्का है है ना? चस्का जो है कि दुनिया भर में जो है हमारे मतलब की सत्ता रहनी चाहिए, है ना? किसी भी देश में जो है हमसे बना कर रखने वालों की सत्ता होनी चाहिए और हमसे जो ना बना कर रख सके उसको सत्ता में रहने का अधिकार नहीं है। और दुनिया भर में जो है हथियारों का कारोबार हो और दुनिया भर में हम ही जो है वो हथियार बनाएँ और हमारा ही हथियार दुनिया भर में बिकें और हमारे हथियारों पर दुनिया निर्भर रहे और हम जब चाहें उनको हम दें, जब हम ना चाहें उनको ना दें, ये प्रवृत्ति कभी उन्होंने छोड़ी नहीं है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से जो है अमेरिका ने अपने डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स को अपने अपने जो खुफिया एजेंसी है उसको कभी भी कभी भी कभी भी कमज़ोर नहीं होने दिया है। उसको हमेशा जो है चालू रखा है और ज़रूरत पड़ने पर जो है अगर मतलब वैसे वो वो जो है सफ़ेद हाथी बन जाएगा, इसलिए उसको कोई ना कोई दुनिया में लड़ाई चलते रहती है कि जहाँ पर अमेरिकी हस्तक्षेप होता है है ना? जिससे कि जो है जो खर्च हम कर रहे हैं उस सेना में, उन हथियारों में, वो जो है जस्टिफाई होता रहे, है ना? भाई आप कहेंगे कि भाई अब मॉरिशस का है, मॉरिशस को क्या ज़रूरत है सेना की? मॉरिशस को क्या ज़रूरत है सेना की? वो वो दस लाख सेना क्यों रखेगा? उसको आवश्यकता नहीं है। लेकिन भारत को आवश्यकता है क्योंकि भारत को जो है वो माने भारत कितना भी जो है बिना खड़क बिना ढाल, लेकिन वो सेना रखनी पड़ेगी क्योंकि बगल में आपके चीन है, इधर आपके वो है। पहले आपके बगल में तिब्बत था, लेकिन आपने तिब्बत को चीन बनने दिया और इधर जो है आपके आपके बगल में जो है इधर आपका ईरान था, लेकिन आपने कहा कि नहीं ईरान के ईरान और भारत के बीच में एक पाकिस्तान होना चाहिए, तो अब पाकिस्तान बना दिया। तो इसलिए अब आपका आप दोनों तरफ़ से घिरे हुए हैं, तो इसलिए आपको सेना तो रखनी ही है, चाहे कोई भी वो हो। अब सेना को हथियार देंगे कि नहीं, खरीद के हथियार देंगे कि बना के हथियार देंगे, वो आपको सोचना है।
जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये कि दुनिया भर में कोई भी जो महाशक्ति होती है, जो superpower होता है, वो चालाकी यही करता है, वो जो है बाकी दुनिया में मैसेजिंग ये करेगा कि दुनिया जो है वो अब अब शांति की ज़रूरत है, अब दुनिया में लड़ाई नहीं होनी चाहिए, अब टकराव नहीं होना चाहिए, मानव अधिकार सर्वोच्च है और दुनिया में गोरे काले का भेद नहीं है, दुनिया में जो है आप कोई भी मज़हब के हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये सब चीज़ें मैसेजिंग के लिए होती हैं, मैसेजिंग की जाती है जिससे कि आप शांत रहें और आप जो है हथियारों का विकास ना करें, आप हथियारों में निवेश ना करें। लेकिन जो मैसेज देने वाला है वो अपने हथियार हथियार का जो फैक्ट्री है उसको टनाटन रखता है, उसको बनाते रहता है, नई नई चीज़ें बनाते रहता है, नई नई चीज़ें बनाते रहता है, जिससे कि जब कहीं पर भी जो है टकराव बढ़े तो बेहतर हथियारों से हम जीत सकते हैं, तो बेहतर हथियार कहाँ मिलेंगे? तो वो अमेरिका में मिलेंगे। ये है पॉलिटिक्स। इसलिए मैंने माइकल जैक्सन का ज़िक्र उठाया कि माइकल जैक्सन के वो गाने दुनिया भर में प्रसिद्ध हो रहे थे और अमेरिकी सरकार भी चाहती होगी कि भाई ये दुनिया भर में प्रसिद्ध हो, जो मैसेजिंग दे रहे हैं वो भी दुनिया भर को में होना चाहिए, है ना? लेकिन उसके पीछे जो मकसद था वो ये था कि वो मैसेजिंग जो दुनिया भर में जा रही थी वो वॉशिंगटन डीसी में नहीं आ रही थी। वहाँ पर जो है वो अपना जो हथियारों का कार्यक्रम है उसको कभी ढीला नहीं किया, उसको कभी कमज़ोर नहीं किया, जो खुफिया उनका जो नेटवर्क है उसको मजबूत ही करते रहे और आज तक उसको कमज़ोर नहीं किया है, उसको आज तक जो है पीछे नहीं किया है, उसके आज तक डिफंडिंग नहीं की है। उसमें ऐसा नहीं है कि हाँ ठीक है अब हमको व्यापार की ओर बढ़ना है और हमको खुफिया सूत्रों की ज़रूरत नहीं है तो अब हमको इसकी फंडिंग को कम कर दें, ये कभी नहीं किया उन्होंने, है ना? तो इस तरह से जो है अपने और बाकी दुनिया के बीच में एक गैप बनाया, है ना? हथियारों के मामले में, खुफिया सूचना के आधार पे, खुफिया सूचना के मामले में इस तरह से अपने और बाकी दुनिया के बीच में एक लंबा गैप बना सकते हो आप और उसके बाद जो है आप superpower बन जाते हो। यही काम अब चाइना कर रहा है, है ना? यही काम कर रहा है, लेकिन उसका तरीका जो है वो बिल्कुल अलग है। वो बिल्कुल सरकारी नैरेटिव, थकेला टाइप का नैरेटिव है कि दूरदर्शन ही देखते रहो, आप उसी को देखते रहो, है ना? वो भी बार बार जो है वो कहते हैं कि shared prosperity for the mankind और शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी, है ना, shared prosperity, shared prosperity. Shared prosperity का मतलब क्या है? शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी का मतलब ये है कि चीन के पास जो है दुनिया भर की मैन्युफैक्चरिंग आ चुकी है, अब बाकी देश जो है वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए कोशिश ना करें, आपको जो चाहिए सस्ते में मिल जाएगा, आप चीन के साथ व्यापार करते रहिए। आप अपने यहाँ सोचोगे कि उद्योग उद्योग लगाएँ, आप सोचोगे कि आपके लोगों को जो है उद्योग में नौकरी मिलनी चाहिए, उसके बारे में मत सोचो। जो आपको चाहिए सस्ता चाहिए, जितना चाहिए वो हम आपको देंगे, हमसे खरीदो, व्यापार में घाटा उठाओ, लेकिन जो है अपने यहाँ उद्योग लगाओगे तो महँगा पड़ेगा, तुम्हारा उद्योग टिक नहीं पाएगा, ठीक है? तो और हमसे हमसे चूँकि हम इतने बड़े मैन्युफैक्चरिंग पावर हो गए हैं कि कुछ ना कुछ सामान के लिए तो हमारे पास आना ही पड़ेगा।
है ना? तो इसलिए जो है दिक्कत ये हो गई है कि अब जो है बाकी लोग जो है वो कहीं ना कहीं निर्भर हैं तो बाकी चीज़ें भी लेनी पड़ती हैं उनके उन, उनको चीन से। तो चीन इसी बात को रटता रहता है लेकिन चीन जो है वो बहुत ही एंटरटेनिंग या मीडिया के इस्तेमाल से ज़्यादा नहीं कर रहा है इन चीज़ों को वो सरकारी नैरेटिव ही चला रहा है। वो सरकारों के बीच में जब कहीं बैठता है छोटी सरकारों के साथ मैंने जो छोटे देश की सरकारें हैं जो कमज़ोर देश की सरकारें हैं उनके साथ जब बैठता है वो कहता है shared prosperity for the mankind. तो शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी का मतलब यही है कि हमारे पास जो है चीज़ें बनने का सुविधा है, हमारे पास जो है बड़े पैमाने पर उत्पादन हो रहा है, आप हमसे खरीदिए, यही कहने का मतलब है, ठीक है? यही कहने का मतलब है। वो ये कहता है हमसे खरीदिए, अपने यहाँ उद्योग मत लगाइए और आपके यहाँ जो औद्योगिक जो और आपकी जो है ये जो ऐसे ही चलते रहेगा तो जो है रक्षा क्षेत्र में भी पीछे पीछे छूट जाएँगे आप और जब रक्षा क्षेत्र में पीछे छूट जाएँगे तो फिर चीन का जो है कहा मानना पड़ेगा क्योंकि चीन की सेना जो है वो हर जगह जा रही है। अब आपकी सेना जा रही है कि नहीं जा रही है वो आप देख लीजिए। आपकी सेना आप, आपके देश में घूम पा रही है कि नहीं घूम पा रही है वो भी आप देख लीजिए, है ना? आपके जो सैनिक वाहन है वो भी आप घर में बना रहे हैं कि, कि बाहर से खरीद रहे हैं वो भी आप देख लीजिए, है ना? तेल जो जलाने तेल जो जलाना पड़ेगा या इलेक्ट्रिक व्हीकल जो बनाना पड़ेगा वो भी आप घर में बना सकते हैं कि चीन से लेना पड़ेगा वो भी आप देख लीजिए, है ना? तो ये जो है पूरी मंशा है कि अमेरिका जो है इस तरह से अपने और बाकी दुनिया के बीच में उसने गैप बना दिया, है ना? वो superpower बन गया और बाकी देश जो है वो पिस्तौल बनाने के लिए भी ढूंढते रहे टेक्नोलॉजी कहाँ मिलेगी, क्योंकि वो गाना सुन रहे थे कि अब हमको टकराव की ज़रूरत नहीं है, मानवाधिकार, गोरे काले का भेद नहीं और है ना हम सब मानव जात हैं, ये सब सुनते रहे और उसी नीति पर काम करते रहे, थोड़ा गर्म थोड़ा ज़्यादा ठंडा। तो इस तरह से बेवकूफ़ बना करके जो है अमेरिका ने बाकी दुनिया को शांति का पाठ पढ़ाते रहे, बाकी दुनिया को बातचीत का सुझाव देते रहे। और आप जानते ही हैं भारत पाकिस्तान के बीच में जो है यही चलता रहा। भारत पाकिस्तान को आपस में बैठ के बात करनी चाहिए, भारत पाकिस्तान को आपस में बैठ के बात करनी चाहिए, मुद्दे सुलझाने चाहिए, ये बोलते बोलते रहे वो। लेकिन अपने जो है वो बैठने को तैयार नहीं है रूस के साथ यूक्रेन मामले पर, और ना यूक्रेन को बैठने दे रहे हैं रूस के साथ, है ना? और जो है वो हथियार पर हथियार सप्लाई किए जा रहे हैं यूक्रेन को, है ना? तो ये मामला है। ये ये एक आपको मैंने एक एक मैंने जो जो superpower की राजनीति होती है वो कैसी होती है उसके बारे में मैंने आपको एक झलक दिखलाई, है ना? अभी जो है उस तरह के उस तरह के एंटरटेनिंग गाने तो नहीं आते हैं, लेकिन सरकारी विज्ञप्ति आप देखेंगे तो यही है, उसमें सुनने को मिलेगा कि चीन जो है वो हर जगह यही कहने की कोशिश कर रहा है कि आप लोगों को जो है निश्चिंत रहने की ज़रूरत है, हम तो सारा उत्पादन कर ही रहे हैं, आप हमसे सस्ते में जो भी खरीदना चाहें हम हम आपको बेच देंगे और आप जितना चाहेंगे उतना हम बेचेंगे, है ना? बस शर्त यह है कि अपने उद्योग मत लगाइए, आपके यहाँ नौकरी का चिंता मत कीजिए है ना? आप अपना जो है कुछ भी कीजिए लेकिन सस्ता सामान हमसे खरीदिए और हमसे नहीं खरीदेंगे ऐसा तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि आप कुछ ना कुछ तो ऐसा आपको आवश्यकता पड़ेगी ही, जिसके लिए आपको हमारे पास आना पड़ेगा, है ना? चाहे वो अमेरिका हो, चाहे भारत हो, सबको जो है वो कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि चीन से खरीदना पड़ता है। तो ये निर्भरता जो है उन्होंने पिछले 20 साल में बना ली है अपने ऊपर, तो इसका फ़ायदा वो उठा रहे हैं। अब वो चाहते हैं कि बाकी दुनिया जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल और रूल्स बेस्ड ऑर्डर और फलान ढिकान और यूएन से यू जो संयुक्त राष्ट्र है और शांति है, बातचीत का मसला है, उससे सब सॉल्व होता रहे, जिससे कि जो बाकी देशों में हथियार बनाने की होड़ है, वो जो है कहीं ना कहीं ठंडी पड़े। क्योंकि सिर्फ़ चीन हथियार बनाए और बाकी देश जो है वो हथियार बनाने की क्षमता उनके पास ना रहे, इसलिए जब उनको लड़ाई की ज़रूरत पड़ेगी तो वो कहाँ जाएँगे? अमेरिका के पास जाएँगे तो वो महँगे हथियार बेचेगा, शर्तों के साथ बेचेगा। चीन के पास जाएँगे तो चीन बोलेगा कि ठीक है आपको जितना चाहिए हम देते हैं, है ना? आपको जितना चाहिए हम देते हैं और चीन का हथियार बिक भी रहा है पूरी दुनिया में, खासतौर से अफ्रीका में और बाकी जो अरब देश हैं वहाँ पर बिक रहा है वो काफ़ी मसले पर। तो ये जो है चूँकि हम लोगों का भी हम लोग माने काफ़ी माने नब्बे के पहले भी ज़िंदा थे हम लोग, इसलिए हमको वो वो चीज़ें याद आती हैं और आज हमको समझ में आता है कि उस समय क्या कूटनीति या क्या राजनीति जो है वो की जा रही थी, है ना? तो उस दौरान जो है भारत जो है वो अपना जो है कभी-कभार कभी-कभार साल में 2 साल में एक बार सुनने को मिलता था कि हाँ, कोई एक लंबी दूरी की मिसाइल का परीक्षण किया है। लोग बोलते थे क्या ये मिसाइल चलाते रहते हैं आप इस इतने इसमें कितना पैसा खर्च हुआ है तो 50 करोड़, 50 करोड़ में तो आप इतने स्कूल चला देते, इतने पानी के टंकी बना देते, इतने आपने सड़क बना देते, उससे कुछ फ़ायदा होता है, ये मिसाइल बनाने से क्या होने का है, है ना? इस तरह की बातें जो हैं वो चलती थी, है ना? ख़ास तौर पे जो जो समर्थक थे चीन और अमेरिका के, वो आपत्ति करते थे कि भाई ये क्यों आप परीक्षण कर रहे हैं, क्यों आप हथियार बनाना चाहते हैं घर में, ये सब मत बनाइए, ये सब मत कीजिए, है ना? तो लेकिन खैर अब भाग्य का चक्कर चला तो ऐसा हुआ चला कि तमाम विरोधों के बावजूद, तमाम षड्यंत्रों के बावजूद जो है भारत जो है वो जो है कहीं न कहीं एक एक बेस लाइन जो है तैयार हो गया, जिस पर कि आज इमारत खड़ी हो रही है, है ना? तो इस तरह से जो है काम चलता है, दूसरे को मूर्ख बना करके ही आदमी जो है दुनिया भर में जो सत्ता का समीकरण है वो ऐसे ही चलता है कि दूसरे को मूर्ख बनाओ और अपना काम जो है वो करते रहो चुपचाप।